Hello everyone, welcome to study zone. इस वीडियो में हम gramsachiv gramsachiv का पेपर डिस्कस करेंगे जो कि हुआ है दस जनवरी दो हज़ार इक्कीस को। ये आपका evening shift का पेपर है, evening shift का पेपर है। इसमें हम इसकी full answer key डिस्कस करेंगे, इसमें कौन कौन से क्वेश्चन पूछे गए हैं और उनके क्या करेक्ट आंसर होंगे। तो इसमें स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस पुस्तक में अग्रोहा का उल्लेख है? तो इसमें है दिव्यावदान में। सी इसमें आपका करेक्ट आंसर आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये आपको सीरीज कंप्लीट करनी है। दो छः नौ दो तीन छः पंद्रह बयालीस और इसके बाद क्या आएगा? तो ये आपका है, पहले में प्लस वन है, फिर वन का मल्टीपल वन को थ्री से मल्टीप्लाई किया, थ्री का डिफरेंस है, फिर थ्री को थ्री से मल्टीप्लाई किया, नाइन का डिफरेंस है, नाइन को थ्री से मल्टीप्लाई किया, ट्वेंटी सेवन का डिफरेंस है, ट्वेंटी सेवन को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे तो नेक्स्ट में कितना जुड़ के आएगा, एट्टी वन जुड़ के आएगा। तो इसमें आपका आंसर क्या आएगा, सी वन ट्वेंटी थ्री। एक पृष्ठ के बाएं दाएं शीर्ष और तल के एक छोर से दूसरे छोर तक के खाली स्थान को क्या कहते हैं? तो इन्हें कहा जाता है मार्जिन्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस गुप्त शासक को कविराज की उपाधि मिली थी? तो ये मिली थी समुद्रगुप्त को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पैरालंपिक खेलों में पदक जीतने वाली हरियाणा की प्रथम भारतीय महिला कौन थी? तो ये थी दीपा मलिक। ये हरियाणा के सोनीपत जिले से बिलोंग करती है। नेक्स्ट है, ये आपकी जो है बाइनरी नंबर है, ये किसके बराबर है? तो इसमें आपका आंसर आएगा ऑप्शन बी, और ये जो है बाइनरी से हेक्साडेसिमल में कन्वर्ट किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दो हज़ार सत्रह में हरियाणा के किस जिले में Kalpana Chawla government medical college की स्थापना की गई थी? तो ये की गई थी करनाल में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अरुण ने कहा यह लड़की मेरी माता के पौत्र की पत्नी है, अरुण उस लड़की का कौन है? तो इसमें आपका आंसर आएगा अरुण उस लड़की का है ससुर। डी इसमें आपका करेक्ट आंसर आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में पंचायती राज प्रणाली के सभी स्तरों में महिलाओं के लिए कितने पद आरक्षित है? तो इसमें आपका आंसर आएगा एक तिहाई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तराई का प्रथम युद्ध, ये आपका भारत की बात हो रही है। नेक्स्ट है, तराइन का प्रथम युद्ध किस वर्ष में हुआ? तो ये हुआ था उन्नीस सौ ग्यारह में और द्वितीय उन्नीस सौ बानवे में। ये उन्नीस सौ इक्यानवे ग्यारह सौ इक्यानवे में और दूसरा ग्यारह सौ बानवे में। किस किस के बीच में? पृथ्वीराज चौहान और मोहम्मद गौरी के बीच में।
कंदारिया महादेव मंदिर कहाँ पर है? तो ये है खजुराहो में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा पंचायती राज अधिनियम उन्नीस सौ चौरानवे की कौन सी धारा विकास योजना से संबंधित है? तो ये संबंधित है धारा दो सौ उनचास। नेक्स्ट है, हिसार शहर की स्थापना किसने की थी? तो ये की गई थी फिरोज शाह तुगलक के द्वारा। नेक्स्ट है, एल यू टी इसको म्यूट लिखा जाता है, फेट को गेट लिखा जाता है, तो ब्लू को क्या लिखा जाएगा? तो यू टी, ये जो लास्ट के थ्री वर्ड्स है ये सेम रख दिए गए हैं, और जैसे जे के एल के बाद एम आता है, एफ के बाद जी आता है, तो पहले अक्षर का जो है अगले वाला अक्षर लिख दिया गया है, तो इसमें आपका आंसर आएगा क्लू, एल यू ई ये सेम रहेंगे, और बी के बाद क्या आता है, सी आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महाराणा प्रताप ने कहाँ के ऐतिहासिक युद्ध में मुगलों के खिलाफ लड़ाई की थी? तो ये की थी हल्दी घाटी के युद्ध में। नेक्स्ट है, बड़खल झील हरियाणा के किस जिले में है? तो इसमें आपका आंसर आएगा ये है फरीदाबाद जिले में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में निम्नलिखित में से कौन सा शासक सैयद वंश से थे? तो ये थे खिज्र खान। निम्नलिखित में से कौन सी पूर्व चालुक्य वंश की राजधानी थी? तो चालुक्य वंश की राजधानी कौन सी थी? तो ये थी बादामी। हरियाणा का राज्य पक्षी काला तीतर। नेक्स्ट है, ये आपको श्रृंखला पूरी करनी है, तो यहाँ पे क्या आएगा, ये आपके है ए बी सी डी, जो आपके जो है पहला और आखिरी डिजिट है ए बी, फिर आपका ये पहला और आखिरी सी डी ई एफ, तो ये आ जाएगा जी और एच, और ये यहाँ से बीच वाला यहाँ से स्टार्ट हो रहा है यू वी डब्ल्यू, डब्ल्यू यहाँ पे आना है, एक्स वाई जेड, तो जी डब्ल्यू एच ए इसमें आपका आंसर आएगा। नेक्स्ट है, ए और बी भाई है, सी और डी बहनें हैं, ए का पुत्र डी का भाई है, यानी ए और बी भाई हैं और सी और डी ये बहनें हैं, सी और डी ये दोनों बहनें हैं, और ए का पुत्र डी का भाई है, यानी ए का पुत्र जो है वो डी का भाई है, यानी इनका संबंध ये है। और बी का सी से क्या संबंध है, बी का सी से क्या संबंध होगा, बी इन तीनों का चाचा है, तो यानी अंकल है, डी इसमें आपका करेक्ट आंसर आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगर ब्रदर को इस प्रकार से लिखा जाता है, ड्रीम को इस प्रकार से लिखा जाता है, तो थ्रेड को किस प्रकार से लिखा जाएगा? तो आपको सिंपल ये देखना है, जैसे बी का सिंबल क्या है, डॉलर है, आर का सिंबल है परसेंटेज है, ओ को फाइव लिखा जाता है, टी को थ्री लिखा जाता है। तो जैसे टी को थ्री लिखा जाएगा तो टी को थ्री लिखा जाएगा। तो इस प्रकार से केवल आपको ये सिंबल देखना है कि किसका क्या मतलब है, उसके स्थान पर क्या लिखा गया है, तो इसको आप मैच करोगे तो ये आपका आंसर आएगा ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट है, एक परिवार में एक आदमी उसकी पत्नी, एक आदमी है और उसकी पत्नी है। आपको जो है परिवार में पुरुष सदस्यों की संख्या बतानी है, तो पुरुष सदस्यों को हम जो है स्क्वायर से दिखाएंगे और महिला को ट्रायंगल से। तो एक आदमी है उसकी पत्नी है, उनके चार पुत्र और पत्नियां हैं, तो चार पुत्र है उनकी पत्नियां हैं, और प्रत्येक पुत्र के परिवार में तीन पुत्र है और एक पुत्री है, यानी हर एक के तीन पुत्र है, इनके तीन तीन और लड़के हैं। हमें लड़के ही काउंट करने हैं क्योंकि पुरुष सदस्यों की संख्या बतानी है। तो टोटल पुरुष सदस्य कितने आ गए, तीन चौक बारह, तो ये हो गए, चार इनके लड़के और एक वो खुद, तो बारह ये आपके आ जाएंगे सत्रह, तो डी इसमें आपका आंसर आएगा। नेक्स्ट है, Haryana one Vikas Nigam, Haryana forest development corporation की स्थापना कब हुई थी? तो ये आपके जो है नाइनटीन एटी नाइन तो ऑप्शन चारों में है, लेकिन आपका जो है महीना दिया हुआ है, तो इसमें आपका आंसर आएगा दिसंबर नाइनटीन एटी नाइन। हरियाणा में वर्तमान में कितने प्रशासनिक मंडल हैं? तो ये हैं छह मंडल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कलसिया के राजा ने हरियाणा के किस शहर में किला बनवाया? तो ये बनवाया था छछरौली में। प्रथम आधुनिक ओलंपिक खेल कहाँ पर हुए? तो ये हुए थे एथेंस में। कब हुए थे? अठारह सौ छियानवे में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये आपकी संख्याएं दी हुई है, इनमें से यदि प्रत्येक संख्या के पहले अंक से एक घटा दिया जाए तो इस प्रकार बनने वाली कितनी संख्याएं तीन द्वारा विभाज्य है, यानी तीन से वो जो है डिवाइड हो जाएंगी, तीन से आप उनको भाग दे सकते हैं। तो तीन से भाग देने वाली आप टर्म्स को कैसे चेक करते हैं? आप उन सभी को जोड़ के देखते हैं और अगर वो पूरा तीन से डिवाइड हो जाता है तो यानी जोड़ने के बाद तो यानी पूरा नंबर भी तीन से डिवाइड होगा। तो आप हर एक में से एक घटा दोगे, जैसे पांच में से एक गया चार सात चार, तो इनको जोड़ोगे तो सात चार ग्यारह, ग्यारह और चार पंद्रह, तो पंद्रह तीन से डिविजिबल है, तो यानी ये संख्या भी तीन से डिविजिबल है। तो आप ऐसा ही सभी इस सभी नंबर्स में करके देखोगे तो इसमें आपका आंसर आएगा ऑप्शन नंबर ए, ऐसी तीन संख्याएं आपको मिलेंगी।
निम्नलिखित में से कौन सी हैकिंग की विधि है? तो ये आपका आंसर आएगा हैकिंग की विधि स्पूफिंग, स्नीफिंग, सोशल इंजीनियरिंग। तो डी इसमें आपका आंसर आएगा उपयुक्त सभी। दो अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ में पंचायत राज का उद्घाटन भारत में कहां पर हुआ? तो ये हुआ था राजस्थान में, राजस्थान के नागौर जिले में। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी वन, ये आपका क्वेश्चन है, इसका जो है डाटा डाउटफुल है, तो इसका जो है करेक्ट ऑप्शन जो है hssc के ऑफिशियल आंसर की में देखना पड़ेगा, थोड़ा इसका डाटा जो है डाउटफुल है। नेक्स्ट है, ग्रामीण और शहरी स्थानीय निकायों का चुनाव द्वारा निर्देशित और अंततः नियंत्रित किया जाता है, तो ये आपका आंसर आएगा राज्य निर्वाचन आयोग द्वारा। नेक्स्ट है, हरियाणा पंचायती राज अधिनियम उन्नीस सौ चौरानवे की किस धारा में सदस्यों को हटाने की शक्ति उल्लेखित है? तो ये धारा दो सौ तिरसठ में, धारा दो सौ तिरसठ में। नेक्स्ट है, सोलह सौ चालीस का चालीस परसेंट जमा में एक्स बराबर है नौ सौ अस्सी का पैंतीस परसेंट जमा में आठ सौ पचास का डेढ़ सौ परसेंट, तो एक्स की वैल्यू निकालनी है। तो जब आप इस पूरे क्वेश्चन को सोल्व करोगे तो एक्स की वैल्यू आएगी नौ सौ बासठ। आपको केवल ये सिंप्लीफिकेशन है, सोल्व करना है। नेक्स्ट है, हरियाणा पंचायती राज अधिनियम उन्नीस सौ चौरानवे के संदर्भ में सही उत्तर बताइए। तो सही उत्तर इसमें आपका धारा दो सौ छिहत्तर पुलिस के साथ प्राधिकरण के संबंध से संबंधित है। नेक्स्ट है, पानीपत का तीसरा युद्ध कब लड़ा गया? तो ये लड़ा गया सत्रह सौ इकसठ में, पहला पंद्रह सौ छब्बीस में, दूसरा पंद्रह सौ छप्पन में, तीसरा सत्रह सौ इकसठ में, और सत्रह सौ उनतालीस में करनाल का युद्ध लड़ा गया था। कंप्यूटर हार्ड ड्राइव पर सिस्टम रैंडम एक्सेस मेमोरी के बैकअप के रूप में डैश स्थान कार्य करता है, तो इसमें आपका आंसर आएगा वर्चुअल मेमोरी, सी इसमें आपका आंसर आएगा। नेक्स्ट है, चांद मीनार कहाँ पर है? तो चांद मीनार है, इसमें आपका आंसर आएगा दौलताबाद में। नेक्स्ट है H P P C, H P P C का मतलब क्या है? Haryana power purchase centre. अंतर्राष्ट्रीय पुनर्संरचना और विकास bank, International Bank for Reconstruction and Development को क्या कहते हैं? तो इसको विश्व बैंक भी कहते हैं, सी इसमें आपका आंसर है। हरियाणा का गुरुग्राम जिला किस वर्ष में बना? तो ये हरियाणा का शुरू से ही जिला है, तो ये है उन्नीस सौ छियासठ से, जब से एक नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को हरियाणा पंजाब से अलग होकर बना था, तब हरियाणा में स्टार्टिंग में सात जिले थे और उनमें से एक गुरुग्राम भी था।
एक पासे को एक बार फेंकने पर चार से अधिक संख्याएं प्राप्त करने की प्रोबेबिलिटी कितनी है? तो चार से अधिक संख्या कितनी आ गई, पाँच और छः, और आपके टोटल कितने आ सकते हैं, छह संख्याएं आ सकती है और दो जो है आपके जो है फेवरेबल है, तो ये आपके आंसर आ जाएगा एक बटा तीन। दो को इसको कैंसिल करोगे तो एक बटा तीन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपको जो है इसमें से ऑड पेयर सेलेक्ट करना है। सिक्स के बाद क्या आता है सेवन, और टू से पहले क्या आता है वन, थ्री के बाद क्या आता है फोर, फोर से पहले क्या आता है थ्री, फाइव के बाद क्या आता है सिक्स, फाइव के पहले क्या आता है थ्री, यानी ये आप यहाँ पे आना था फिफ्टी फोर, फिफ्टी फाइव से पहले आता है फोर, तो सिक्सटी फोर ये यहाँ पे आना था, तो सी इसमें आपका आंसर आएगा। एट के बाद नाइन और थ्री से पहले टू, तो ये भी आपका सेम है लेकिन सी इसमें अलग है। नेक्स्ट है आपका ये सिंपल क्वेश्चन है, जैसे मल्टीप्लाई की जगह पर क्या रखना है, प्लस रखना है, माइनस की जगह पर मल्टीप्लाई की जगह पर डिवाइड करना है, माइनस की जगह पर आपको क्वेश्चन देखना है, मल्टीप्लाई का स्थान लेना लेगा, वहीं प्लस की जगह पर प्लस की जगह पर माइनस और डिवाइड की जगह पर जो है प्लस का सिंबल लगाना है। तो आप इसको सोल्व करोगे तो आपका आंसर आएगा दो सौ। निम्नलिखित में से कौन सा एक युग्म सही सुमेलित नहीं है? तो ये आपका आंसर आएगा option number A, Padam Gupt. Next है, संपत्ति का अधिकार जिसे चौवालीसवें संशोधन के द्वारा मौलिक अधिकारों की सूची से निकाल दिया गया, अनुच्छेद डैश के अंतर्गत एक साधारण विधिक अधिकार बन गया है। तो इसमें आपका आंसर आएगा तीन सौ ए के अंदर। पंचायती राज पंचायत राज की परिभाषा किस संवैधानिक अनुच्छेद में है? तो ये आपका आंसर आएगा दो सौ तिरालीस में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मिश्र धातु में डैश के सापेक्ष अनुपात को बढ़ाने की प्रक्रिया पैटिंसन्स प्रक्रिया कहलाती है। तो इसमें आपका आंसर आएगा चांदी के रिलेटिव प्रोपोर्शन को बढ़ाने की प्रक्रिया को पैटिसन प्रोसेस कहते हैं। नेक्स्ट है, डिस्क ड्राइव के रीड या राइट हेड को डिस्क पर निर्दिष्ट स्थान पर ले जाने के लिए लगने वाला वांछित समय कौन सा कहलाता है? तो ये कहलाता है सीक टाइम। ये इसमें आपका आंसर आएगा।
भारत में पंचायती राज संस्था डैश की प्रणाली है, तो ये है ग्रामीण स्थानीय स्वशासन। नेक्स्ट है इक्यावन क्वेश्चन है, तो इसको आप सोल्व करोगे तो इसमें आपका आंसर आएगा इक्यावन का डी ट्वेंटी। नेक्स्ट है, ग्राम सभा के संदर्भ में कौन सा कथन सत्य है? तो ये है आपका, यह पंचायती राज प्रणाली की प्राथमिक निकाय है। निम्नलिखित में से हरियाणा के किस मुख्यमंत्री का कार्यकाल सबसे लंबा रहा? तो इनमें से रहा है बंसीलाल का। मौर्य स्तंभ राजधानी जिसे सिंह राजधानी भी कहा जाता है, यह कहाँ पाई जाती है? तो यह है सारनाथ में। निम्नलिखित में से एक युग्म सही सुमेलित है, कौन सा? तो यह अनुच्छेद पंद्रह, राज्य द्वारा किसी भी भेदभाव के विरुद्ध गारंटी। पंचायती राज किस सूची में शामिल है? तो ये राज्य सूची में शामिल है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा में जिला स्तर पर स्वास्थ्य सेवाओं का प्रमुख कौन होता है? तो ये होता है मुख्य चिकित्सा अधिकारी, मुख्य चिकित्सा अधिकारी। एम एस वर्ड में चयनित अक्षरों को बोल्ड या अनबोल्ड करने के लिए शॉर्टकट की क्या है? तो ये है कंट्रोल प्लस बी। ग्राम सभा की मीटिंग बुलाने का उत्तरदायित्व किसका होता है? तो ये होता है सरपंच का, या ग्राम सभा के अध्यक्ष का, ये आपका होता है सरपंच का, इसका जो है उत्तरदायित्व होता है। यमुना नदी हरियाणा राज्य की किस सीमा पर बहती है? तो ये बहती है पूर्वी सीमा पर। नेक्स्ट, ये आपको क्वेश्चन सोल्व करना है, तो आपको जो है y की वैल्यू बतानी है, तो इसको आप सोल्व करोगे, जैसे मान लो a की पावर x है बराबर है b की पावर y बराबर है c की पावर z, तो इसको आप इक्वल कर दोगे k के बराबर। और वही दूसरी इक्वेशन दे रखी है b square is equal to a c, तो a बराबर आ जाएगा k की पावर वन अपॉन एक्स, ऐसे ही b बराबर आ जाएगा k की पावर वन अपॉन वाई, और c बराबर आ जाएगा k की पावर वन अपॉन z। तो आप जो है इस इक्वेशन में इसको पुट कर दोगे, बी स्क्वायर, बी स्क्वायर यानी k की पावर टू अपॉन वाई और a into c, a into c यानी k की पावर वन अपॉन में x, और मल्टीप्लाई में होते हैं तो पावर जुड़ जाती है वन अपॉन एक्स प्लस में वन अपॉन जेड, तो इनका बेस सेम है, तो यानी two upon y is equal to one upon x plus one upon z. इसका आप एल सी एम लोगे एक्स जेड और एक्स प्लस जेड, तो इसको आप सोल्व करोगे, y ऊपर चला जाएगा तो इसकी वैल्यू आएगी टू एक्स जेड अपॉन में x plus Z. तो इसमें आपका आंसर आएगा ऑप्शन नंबर डी इसमें करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा पंचायती राज अधिनियम उन्नीस सौ चौरानवे की कौन सी धारा कर लगाने की प्रक्रिया से संबंधित है? तो इसमें आपका आंसर आएगा ये संबंधित है धारा एक सौ अड़तालीस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वह सबसे बड़ी संख्या ज्ञात करें जिसे तैंतालीस, इक्यानवे और एक सौ तिरासी को विभाजित किया जाए तो प्रत्येक बार शेषफल समान बचता है। तो इसमें आपका करेक्ट आंसर आएगा फोर। बीस में आपका आंसर आएगा, कैसे निकालते हैं, जैसे तैंतालीस, इक्यानवे और एक सौ तिरासी, तो तैंतालीस और इक्यानवे का जो है डिफरेंस कितना है, तो ये है अड़तालीस। इक्यानवे और एक सौ तिरासी का डिफरेंस कितना है बानवे, और तैंतालीस और एक सौ तिरासी का डिफरेंस कितना है एक सौ चालीस। तो ये आपका आ गया। तो आपको निकालना है अड़तालीस, बानवे और एक सौ चालीस, इनका एच सी एफ निकालना है। एच सी एफ निकालेंगे, फोर से देखेंगे तो ये आपका फोर से कंप्लीट तीनों डिजिट जाती है, तेईस और पैंतीस। और इसके बाद इनमें से कोई सा भी इनका ऐसा मल्टीपल नहीं है जो तीनों को डिवाइड करता हो, तो इस पे इसका एच सी एफ आ जाएगा फोर, इसमें आपका आंसर आएगा फोर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्राम पंचायत के कार्य क्या है? तो इसमें आपका आंसर आएगा ऑप्शन नंबर डी, उपयुक्त सभी, यानी जल संसाधनों का निर्माण और रखरखाव करना, रोजगार से संबंधित सरकारी योजनाओं का कार्य कार्यान्वयन करना, स्थानीय कर लगाना और एकत्रित करना। नेक्स्ट है, पंचायती राज प्रणाली में पंचायत शब्द का मतलब क्या है? तो यह पांच की सभा। हरियाणा के किस जिले को बुनकरों की नगरी कहा जाता है? ये कहा जाता है पानीपत को। L A three plus ion ये क्या है? तो इसमें आपका आंसर आएगा प्रतिचुंबकीय या डायामैग्नेटिक। निम्नलिखित में से कौन सा पक्षी विहार हरियाणा के गुरुग्राम में है? तो यह सुल्तानपुर पक्षी विहार। किस चिकित्सक ने दर्शाया कि रक्त को शरीर में हृदय द्वारा पंप किया जाता है? तो ये बताया विलियम हार्वे ने। हरियाणा के निम्नलिखित में से कौन सी नृत्य शैली महाभारत के युद्ध के दिनों से चली आ रही है? तो यह धमाल नृत्य शैली। थे पोलर का प्राचीन स्थल हरियाणा में कहां पर है? तो इसमें आपका आंसर आएगा कैथल में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक आदमी के पास पैंतीस पॉइंट पांच मीटर कपड़ा है और उसे एक मीटर कपड़े से आठ टुकड़े बनाने हैं, वह इस कपड़े से कितने टुकड़े बना सकता है? तो इसमें आपका आंसर आएगा आप जो है सैंतीस को आठ से मल्टीप्लाई करोगे दो सौ छियानवे और पॉइंट पाँच के चार टुकड़े और हो जाएंगे, तो इसमें आपका आंसर आना है तीन सौ। तो इसमें आपका आंसर आएगा इनमें से कोई नहीं। हरियाणा में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का प्रारंभ कहाँ से हुआ? तो ये हुआ अंबाला से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऋग्वेद में डैश का उल्लेख स्थानीय सौ इकाइयों के रूप में किया गया। तो इसमें आपका आंसर आएगा उपयुक्त सभी विधाता सभा और समिति का। छह संख्याओं का औसत तीन पॉइंट नौ पाँच है, उनमें से दो का औसत तीन पॉइंट चार है जबकि दो का औसत तीन पॉइंट आठ पाँच है। तो बची हुई संख्याओं का औसत आपको बताना है। तो तीन पॉइंट नौ पाँच यानी सभी संख्याओं का जोड़ कितना है, तीन पॉइंट नौ पाँच को आप छह से गुना करोगे तो ये आपका आ जाएगा तेईस पॉइंट सात। और वहीं दो संख्याओं का औसत तीन पॉइंट चार है तो तीन पॉइंट चार को दो से गुना करोगे तो ये छह पॉइंट आठ आ जाएगा, यानी दो संख्याओं का जोड़ जो है छह पॉइंट आठ है। और बाकी दो संख्याएं जैसे तीन पॉइंट आठ पाँच उनका औसत है तो उनका जोड़ कितना आ जाएगा, इसको दो से गुना करोगे तीन पॉइंट आठ पाँच गुना दो तो ये आपका आएगा सात पॉइंट सात जीरो। तो चार संख्याओं का जोड़ आ गया आ गया छह पॉइंट आठ जमा में सात पॉइंट सात, तो ये आपका आ गया चौदह पॉइंट पाँच। इसको आप जोड़ोगे तो ये आपका आएगा चौदह पॉइंट पाँच। इसमें से आप इसको माइनस कर दोगे, छह संख्याओं का जोड़ तो तेईस पॉइंट सात है, चार संख्याओं का जोड़ चौदह पॉइंट पाँच आपने निकाल लिया तो ये आपका चौदह पॉइंट पाँच इसमें जोड़ दिया, इसमें से माइनस कर दिया तो ये आपका आ गया नौ पॉइंट दो। नौ पॉइंट दो को आप ये आप लास्ट की दो संख्याएं जो बची है उनका जोड़ है, इसको दो से डिवाइड करोगे तो ये आपका आ जाएगा चार पॉइंट छः। तो सी इसमें आपका आंसर आएगा। नेक्स्ट है इंग्लिश और हिंदी के क्वेश्चन बचते हैं। आपको जो है फिल इन the blanks पूरा करना है। Users complaint about the dash of war games, तो इसमें आपका आंसर आएगा आर्टिफिशियलिटी। आपको जो है इसका करेक्ट मीनिंग बताना है, straight from the horse mouth, तो इसमें आपका आंसर आएगा information given by somebody who is directly involved and therefore likely to be accurate. The voluble host has created a lively atmosphere during the program. तो आपको इसको सिनोनिम बताना है वॉल्यूबल का, तो इसमें आपका आंसर आएगा talkative. On what I know of him I can easily affirm that he is a good husband. तो इसमें आपको जो है एरर बताना है कहाँ पर है, तो इसमें आपका आंसर आएगा option C of him I can.
नेक्स्ट है Ravi is always dash of the goods fortune of others, तो इसमें आपका आंसर आएगा एनवीएस। नेक्स्ट है Satish reminded him dash his promise but he is quite indifferent to what Satish said, तो इसमें आपका आंसर आएगा option B of. Next Hindi के क्वेश्चन है, अंदाज शब्द किस भाषा का प्रत्यय है? तो ये है हिंदी भाषा का। बोधाकृत विरह वारिस किस प्रकार की रचना है? तो ये रचना है मुक्तक काव्य। डैश राष्ट्रीय जागरण और सांस्कृतिक विरासत विकास के ओजस्वी कवि के रूप में प्रसिद्ध है, तो ये है, इसमें आपका करेक्ट आंसर आएगा रामधारी सिंह दिनकर। धरती धन न अपना उपन्यास के रचयिता कौन है? तो इस उपन्यास के रचयिता है जगदीश चंद्र। नेकनवाद किस काव्य धारा के लिए प्रयुक्त हुआ? तो इसमें आपका आंसर आएगा ये है प्रयोगवादी काव्यधारा। मैथिली भाषा में अपनी रचनाओं के कारण विख्यात श्री वैद्यनाथ मिश्र यात्री हिंदी साहित्य में बाबा डैश के नाम से प्रसिद्ध हुए, तो इसमें आपका आंसर आएगा ये हुए हैं नागार्जुन के नाम से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से प्रवासी साहित्यकार हैं, तो ये आपका आंसर आएगा इसमें ये सभी, सुधा ओम ढींगरा, हरिशंकर आदेश और अचला शर्मा। नेक्स्ट है, टैट है डेड है वर्णों के प्रयोग का संबंध काव्य के किस गुण से है? तो इसमें आपका आंसर आएगा ओज गुण से। वही अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक जरूर करें और study zone चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और नोटिफिकेशन बेल का बटन जरूर दबाएं ताकि हमारी नई वीडियो अपलोड होते ही आप तक जल्द से जल्द पहुंच जाए। Thank you.